हेलो स्टूडेंट, मैं doctor Anju Mittal, B.sc part 1 algae में हम कारा के बारे में पढ़ रहे हैं। इससे पहले हमने मॉर्फोलॉजी और इसके, अ, फी-, इसके मेल सेक्स ऑर्गन ग्लोब्यूल के बारे में पढ़ा था और अब life cycle और इसके न्यूक्लियोल फीमेल सेक्स ऑर्गन के बारे में हम स्टडी करेंगे। अ, ये दोनों ही, अ, जो दोनों सेक्स ऑर्गन में, अ, फीमेल और मेल एक ही साथ में एक साथ रहते हैं, नोड पर ये उपस्थित होते हैं, जहाँ पर ये मैक्रोस्कोपिक है, यानी कि हम इसे बिना माइक्रो-, माइक्रोस्कोप के देखा जा सकता है। होमोथैलिक है, एक ही थैलस पर उपस्थित होना, या मोनोशियस, उभयलिंगाश्रयी कहते हैं जिसे। और एक अंडधानी जो है वो गोनियम है, एक ये अंडे अंडाकार इनकी, अ, अ, जैसी संरचना है, जिसमें 5 लंबी tube like structure twisted way में और ये क्लॉकवाइज या दक्षिणाव्रत क्रम में कुंडलित होती है और जिसके बीच में रहती है एग सेल, और इसके एपिकल पोर्शन पर कवर करते हुए यहाँ पर ट्विस्टेड वे में कोरोना जो कि इसके एपिकल पोर्शन को ये, अ, प्रोटेक्ट कर रहा है शीर्ष पर। और इनके जो डेवलपमेंट में, अ, और इनके डेवलपमेंट कैसे होता है और उसके बारे में हम पढ़ेंगे। और इसमें इनके डेवलपमेंट जो न्यूक्लियर का जो डेवलपमेंट है वो इसके बेसल नोड के नोड पर बेसल सेल जहाँ पर ग्लोब्यूल बन रहा है उससे उसका निर्माण होता है। और इनिशियली ये 3 सेल्ड स्ट्रक्चर बनता है ट्रांसफर डिवीज़न से, जिसमें ऊगोनियम मदर सेल और सेंटर में मीडियन सेल और इस पैडी सेल बनते हैं। और इसमें आधारी जो सबसे नीचे सेल है उसमें कोई डिवीज़न नहीं होगा, ये इसके, इसका वृंत बनाएगी, स्टॉक बनाएगी, अ, न्यूक्लियोल का। और बीच की सेल में है उसमें डिवीज़न होते हैं, वर्टिकल डिवीज़न से यहाँ पर एक सेंट्रल सेल बनती है और उसको कवर किए हुए 5 ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बनेगी। और ये जो ट्यूब लाइक सेंटर में कोई डिवीज़न नहीं होगा और जो, अ, फर्दर जो सेंटर में जो डिवीज़न है वो नहीं होगा और इसके जो फाइव सेल्स हैं फिर अपने ट्रांसफ़र डिवीज़न से अनइक्वल डिवीज़न से स्मॉल और लार्ज सेल नीचे की ओर बनेगी। अपर जो सेल है वो कोरोना बनाएगी जिसमें वृद्धि नहीं होगी। नीचे की जो सेल है वो ट्यूब सेल जिसे हम कहते हैं वो इलोंगेटेड होकर इसमें इसको आ, जो oogonial mother cell upper cell है उसमें डिवीज़न होगा, नीचे एक स्टॉक सेल बनेगी और अपर अंडधानी जिससे अंड सेल बनेगी वो उससे उसका निर्माण होगा और ये अपनी साइज़ में इंक्रीज़ करती है और कोरोना इस तरह से डिवीज़न की कोरोना है वो सेंट इसकी सेल एग सेल को कवर कर लेती है और कवर सेल के नीचे स्टॉक सेल प्रेजेंट है और उसके नीचे सेंट्रल सेल प्रेजेंट है। इस सिक्स सेल जो ट्विस्टेड वे में इसको कवर करती है और ऊपर स्मॉल कोरोना फाइव सेल जो एज ए प्रोटेक्शन का काम करती है और एग सेल एक इलोंगेटेड स्ट्रक्चर बनाती है जिसमें ऑयल ड्रॉप्स और स्टार्च ग्रेन्स और एक हैप्लोइड न्यूक्लियाई प्रेजेंट है। इसके एपिकल पोर्शन पर एक रिसेप्टिव स्पोर्ट बनता है जो हाइलिन एक ट्रांसपेरेंट स्ट्रक्चर है जो अपर साइड में बनता है और इसको कवर किए हुए है कोरोना जो है वो इसको कवर किए हुए है और ट्यूब सेल ये अंड के नीचे पोर्शन को इसके चारों तरफ और यहाँ पर ये ट्विस्टेड वे में रहते हैं। और अब फर्टिलाइजेशन के समय यहाँ पर इसकी कोरोना जो है वो एक दूसरे से अलग हो जाती है, एक स्लिट बन जाती है, जिससे कि इसका जो एपिकल पोर्शन है वो एक्सपोज हो जाता है और उसमें जिलेटीकरण हो जाता है और वहाँ एक दरार के थ्रू होते हुए वहाँ पे एंथ्रोजोइड एंटर करते हैं और इसके अंडधानी या उगोनियम में प्रवेश करते हैं और इसके एग सेल के न्यूक्लियाई से मिलके मेल न्यूक्लियाई के संलयन से बनता है ऊस्पोर या निषिक्तांड बनता है। और ये जो निषिक्तांड बना है ये एकमात्र एक डिप्लोइड स्ट्रक्चर है जो एक दृढ़ और एक हार्ड स्ट्रक्चर है ऊस्पोर और इसमें इसका रंग पीला या रेड, येलो या ब्राउन हो सकता है। और ये चार परतें इसमें होती हैं। जो आउटर परतें हैं वो वो कलरफुल होती हैं जिसमें पिगमेंट्स हैं और इनर जो परतें हैं वो कलरलेस होती हैं। और ये जैसे इनके ऊपर का आवरण जब ब्रेक हो जाता है तो ये अपने ये जो इसका एग स्पोर है निषिक्तांड है, वो स्पोर वो इसके जहाँ पर जहाँ वाटर में है वहाँ उसके नीचे चला जाता है रेस्टिंग स्टेज में और उसके बाद में इनका होता है जर्मिनेशन। जर्मिनेशन के अंदर ये डिप्लॉइड स्ट्रक्चर जो निषिक्तांड है वो स्पोर है, अब उसके अंदर होगा रिडक्शन डिवीज़न, यानी कि यहाँ पर डिप्लॉइड जो अवस्था है वो केवल एक स्पोर के रूप में ही होती है। रिडक्शन डिवीज़न से फोर न्यूक्लियाई बनते हैं और इसके साथ में इसके उस स्पोर में पार्टीशन होता है, एक आधार सेल और एक अपर सेल। आधार सेल में थ्री न्यूक्लियाई रह जाते हैं और अपर सेल में यहाँ पर एक न्यूक्लियाई का मूवमेंट होता है। और नीचे जो सेल्स हैं जिसमें तीन अगुणित केंद्रक होते हैं और इनमें और ऊपरी सेल में एक जहाँ पर वर्टिकल डिवीजन्स होते हैं और जिसमें एक राइजोइडल इनिशियल और एक तथा प्रोटोनीमल इनिशियल में ये विभेदित होते हैं। ये दोनों जो कोशिकाएँ हैं वो विपरीत दिशा में वृद्धि करती है। और राइजोइड्स हैं वो पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म को प्रेजेंट रिप्रेजेंट करते हैं और ये प्राइमरी राइजोइड्स बनाते हैं। इसके प्रोटोनीमा है वो नेगेटिव जियोट्रॉपिज्म शो करते हैं और ये एक प्राइमरी प्रोटोनीमा बनाते हैं। और इस तरह से इनमें पेरिफेरल सेल और से और एक सेंट्रल सेल में ये इनका विभेदन होता है। तो ये इनमें इस तरह से जर्मिनेशन से एक न्यू थालस का निर्माण होता है। और ये life cycle है कारा की, जो sexual reproduction and vegetative reproduction से इसमें न्यू थालस का निर्माण होता है। वेजिटेटिव बल्बिल्स और एमाइलम स्टार्स, एमोफोरस बल्बिल्स, ये वेजिटेटिव प्रोपेगेशन के लिए। और कारा की टू ग्लोब्यूल एल Oogonia यहाँ जिसके गैमेट्स हैं एग एंड स्पर्म बनते हैं, फर्टिलाइजेशन से जाइगोट बनता है और जाइगोट में मियोसिस हो, होने के बाद में इसमें प्रोटोनीमा और then इसमें एक थालस का निर्माण होता है।